Hello guys and welcome back to CEP classes. आज का वीडियो बहुत बहुत खास है। जी हाँ, आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ ऐसी कौन सी सात आदतें हैं जो एक सक्सेसफुल स्टूडेंट के अंदर होती हैं। बिकॉज सक्सेसफुल स्टूडेंट होना का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपने अच्छे मार्क्स स्कोर कर लिए, इसका मतलब ये होता है आपने कुछ ऐसी आदतें डेवलप कर ली हैं अपने अंदर जो आपको एक अच्छा इंसान भी बनाने वाली हैं ज़िंदगी के अंदर। तो चाहे आप एक हाई स्कूल के स्टूडेंट हो, चाहे आप कॉलेज स्टूडेंट हो, चाहे आप कुछ भी काम करते हो, अगर आपने ये आदतें डेवलप कर ली तो आप एक बहुत सक्सेसफुल इंसान अपनी ज़िंदगी में बन सकते हैं। चलिए सबसे पहली आदत की बात करते हैं। सक्सेसफुल स्टूडेंट जो होते हैं वो अपने टाइम को पूरी तरह से ऑर्गेनाइज करते हैं, यानी कि वो अपने हर काम के लिए एक प्रॉपर टाइम डिज़ाइन करते हैं, चाहे पढ़ने का वक्त हो, चाहे खेलने का वक्त हो, चाहे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में कुछ पार्टिसिपेट करना हो, तो अपना प्लानर वो पूरी तरह से इस्तेमाल करते हैं, उसको पहले ही भर लेते हैं, जिसकी वजह से उन्हें ये पता लग जाता है कि मुझे किस वक्त पर कौन सा काम करना है। दूसरी और ख़ास आदत, सक्सेसफुल लोगों के बीच में एक ख़ास आदत होती है, they already have a clear goal. उन्हें ये पहले से ही पता होता है कि हमें लाइफ में क्या चीज़ अचीव करनी है। बिकॉज जब उन्हें ये पहले से पता होता है तो वो अपना पूरा फोकस उस गोल के ऊपर डाल पाते हैं। तो आपको हमेशा एज अ सक्सेसफुल पर्सन और एज अ स्टूडेंट आपको अपने गोल्स को अपने सामने क्लियर रखना है। तीसरी और ख़ास आदत सक्सेसफुल लोगों की कि उन्हें अपने एक्शंस के लिए, अपने रिजल्ट्स के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है, यानी कि they have to become very very responsible in their life. For example, उन्हें टाइम पर क्लास में पहुंचना है, उन्हें हेल्प लेनी है जब भी उन्हें ज़रूरत पड़े, उन्हें कभी भी अपनी प्रॉब्लम्स के लिए एक्सक्यूज़ नहीं बनाना है, बल्कि उन्हें अपनी प्रॉब्लम्स को एज एन अपॉर्चुनिटी देखना है। मतलब उन्हें अपना माइंडसेट प्रॉब्लम सॉल्विंग रखना है, ना कि हमेशा ऐसा माइंडसेट रखना है कि वो हमेशा प्रॉब्लम को ही देखते हैं, बट हमेशा अपना माइंडसेट प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन की तरफ लेकर जाना है, अपना माइंडसेट सॉल्यूशन ओरिएंटेड बनाना है। हैबिट नंबर चार, स्टडी habits डेवलप करनी है। उन्हें ये पता होना चाहिए किस तरीके से मैं effetive study कर सकता हूँ, यानी कि उन्हें एक ऐसी जगह ढूंढनी चाहिए जहाँ पर बिल्कुल भी डिस्ट्रक्शन नहीं होगा। उसके अलावा सक्सेसफुल स्टूडेंट्स हमेशा मोटिवेटेड रहते हैं, even when the time is tough. That means being positive, getting small goals to keep yourself motivated and finding ways to stay inspired and excited about your journey. Because कहते हैं ना, जर्नी पे फोकस करिए, गोल की तरफ मत देखिए। मतलब कि आपको अपनी जर्नी में प्रोसेस को एंजॉय करना है। बिकॉज कहते हैं ना, success isn't always easy but it's always worth it. और अगली हैबिट जो एक सक्सेसफुल स्टूडेंट के सामने होनी चाहिए वो ये है, उन्हें अपना ख्याल रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। That means taking enough sleep, eating well, staying active, taking time for hobbies and getting relaxed sometimes. When you take care of yourself, you will have enough energy and focus to devote on your goals. तो इस तरीके से ये आदतें फॉलो कर कर आप भी एक सक्सेसफुल इंसान, एक सक्सेसफुल स्टूडेंट ज़िंदगी में बन सकते हैं। सो, By de- developing these habits, you can become more effective, you can become a well-rounded learner and achieve your academic as well as your personal goals. So remember, success is a journey, not a destination. So keep learning, growing and striving to be your best. Thanks for watching. See you in the next video.